तो जब भी हम पढ़ाई करने के लिए अपने टास्क होता है उस टास्क को कम्प्रीट करने के लिए अगर हम प्रॉपर स्ट्रेटीजिस से काम करेंगे तो हम एजली उस टास्क को कर पाएंगे और हम जो है अच्छा नमर लाँ पाएंगे कम एफर्ट करने के लिए अलगलग स्ट्रेटीजिस होती है उनमें से ही एक स्ट्रेटीजी होती है आपका नोट्समेकिंग अगर हम एक रूम में जाते हैं और वहां पर सारी चीज़े एक फैली वही रहती है तो मतलब पुरा वैल जो है अच्छे तरीके से और्गनाइस नहीं रहता है तो हमें किसी चीज़ को ढूड़ने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत और एफर्ट्स लगाना पड़ेंगे लेकिन अगर हम एक वैल ऑर्गनाइस रूम में जाते हैं यहां पर सभी चीज़े प्रॉपर प्लेस पर रखी अगर कुछ बहुत इंपोटेंट टॉपिक से सब्सक्राइब और नोट्स आपको खुद के भनाना है। नोट्स में ठेक्स्न हरा है जो आपको पड़ रही है वो चीज आपको यार्थ नहीं हो रही है उसको ही आपको लेक मुर्ण है पॉरा लिख सकते हैं। उसको लिखना है। उसके पूइंट के लिख सकते हैं। इसके बाद हम अगर बात करें कि हमें चीजों को यदा तो बड़ा वाले टॉपिक्स को हमें छोटे-छोटे सेग्मेंट में कनवर्ट करना रहेगा उससे हम ग्राफ की मदद से चार्ट की मदद से किसी भी तरीके से उसको करके हम इजी वे में कर सकते हैं और जब भी आप नोट बनाएंगे तो उसके अंदर जो आपका पूरा पेज के लिए उसको पूरा फिल नहीं करेंगे वहापर नीचे आप तरीफ पर फॉर्थ वन फॉर्थ ऑफ दी पेज आप नीचे से छोड़ देंगे उससे क्या होगा कि अगर आ कुछ उसमें एडिशन करना देता है तो आप उसमें लिख सकते हैं थैंक्यो फॉर वाचिंग